कक्षा नौवीं के विज्ञान विषय में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग कोशिका के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले भी हमने इसके बारे में कुछ पढ़ लिया है है ना? तो आज हम लोग देखेंगे कोशिका का अध्ययन प्रारूपिक कोशिका। कोशिका का अध्ययन प्रारूपिक कोशिका। वैज्ञानिकों ने कोशिका की कुछ बुनियादी समानताओं को ध्यान में रखकर कोशिका का मॉडल बनाया, जिसे हम प्रारूपिक कोशिका कहते हैं। वैज्ञानिकों ने जो कोशिका कोशिका को माइक्रोस्कोप में देखा और उसके अनुसार एक मॉडल प्रस्तुत किया, ठीक, कि कोशिका किस प्रकार से होती है, कोशिका के अंदर में क्या होता है, उसके बाहर में क्या होता है, इस उस उसी को देखते हुए उन्होंने एक मॉडल बनाया जिसे हम लोग कहेंगे प्रारूपिक कोशिका। पादप और जंतु कोशिका के प्रारूपिक नामांकित चित्र इस प्रकार है, यहाँ पे बना है। यहाँ पे आपको पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों के चित्र दिखाई दे रहे होंगे, है ना। यह है आपकी पादप कोशिका, ये है आपकी जंतु कोशिका। पादप कोशिका का मतलब है यह कोशिका जो पेड़ पौधे में पाई जाती है। पेड़ पौधे का जो बॉडी होता है पूरा पूरा उनका जो शरीर होता है वो किससे मिलके बना होता है, इस पादप कोशिका के मिलने से बना होता है। और जो जंतु कोशिका जैसे कि मनुष्य हो गया तो मनुष्य का शरीर इस प्रकार की कोशिका के मिलने से बना रहेगा, ठीक। तो पादप कोशिका में देखते हैं सबसे बाहर में होगी आपकी पादप कोशिका में ना, सबसे बाहर में होती है कोशिका भित्ति। पादप कोशिका में सबसे बाहर में क्या होती है, कोशिका भित्ति। लेकिन जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है, लेकिन जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, ठीक। तो ये हो गई आपकी बाहर में कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति के अंदर चलें तो यहाँ पे एक पतला सा लाइन आपको दिखाई दे रहा होगा, ये है आपकी कोशिका झिल्ली, ठीक। कोशिका झिल्ली जो होती है जंतु कोशिका में भी मिलती है। ये जो है भारी परत, ये है आपकी कोशिका झिल्ली। उसके बाद यहाँ पे जो दिखाई दे रहा होगा ये वाला भाग, वो है आपका लवक, ठीक। तो लवक के बाद देखो यहाँ पे एक बड़ा सा ये आसर टाइप से आपको संरचना दिखाई दे रही होगी, है ना। इसे हम लोग रिक्तिका कहते हैं। यहाँ पे जो बड़ी सी आसर जैसी संरचना दिखाई दे रही है इसे कहते हैं रिक्तिका, ठीक। और यहाँ पे यहाँ पे देखो एक केंद्रक टाइप से संरचना दिखा रही है बीच में, इसे कहते हैं हम लोग केंद्रक। इसे क्या कहेंगे, केंद्रक। उसके बाद यहाँ पे एक पतली पतली रेशेदार संरचना दिखाई दे रही है, इसे हम लोग कहते हैं अंतःप्रद्रव्य जालिका, ठीक। उसके पश्चात यहाँ पे इसके अंदर में ये कोशिका है, ये कोशिका भित्ति है, कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली के अंदर में पतला द्रव भरा रहता है। क्या भरा रहता है? द्रव। इसे हम लोग क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य कहते हैं। ठीक, इसके बाद यहाँ पे जो संरचना है वो क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया। और ये वाली संरचना है आपकी लाइसोसोम। इसमें भी इसी प्रकार की संरचना है। सबसे बाहर वाली कोशिका झिल्ली, ये वाली संरचना अंदर प्रद्रव्य जालिका, ये बीच का जो भाग दिख रहा है वो क्या है? केंद्रक। ये है आपका गाल्जी का है। ये है जो गोलाकार वैक्यूल्स टाइप से संरचना दिख रही है वो है रिक्तिका। ठीक, अब इसमें भी, इस जंतु कोशिका में भी पतला रंगीन द्रव भरा रहता है। कोशिका के अंदर क्या भरा रहता है? रंगीन द्रव भरा रहता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको संरचना दिखाई दे रही होगी मुड़ी हुई, इसे कहेंगे माइटोकॉन्ड्रिया। यहाँ पे और एक एक संरचना जो गोलाकार दिखाई दे रही है इसे कहते हैं लाइसोसोम। अब हम लोग पादप कोशिका और जंतु कोशिका का चित्र बना करके देखेंगे तथा उसके अंदर में जो जो अंग है, जो जो ऑर्गेन्स हैं, देखो इसके अंदर में जो जो अंग आपको दिखाई दे रहे हैं उसे हम लोग कोशिका ऑर्गेन या फिर कोशिकांग कहते हैं। क्या कहते हैं? कोशिकांग कहते हैं। इसमें भी वैसे ही है, यहाँ पे अंदर में जो माइटोकॉन्ड्रिया हो गई, रिक्तिका हो गई, गाल्जी काय हो गई, केंद्रक, इन सबको क्या कहते हैं? कोशिकांग कहते हैं। ठीक, तो इसके बारे में अब हम लोग चित्र के माध्यम से देखेंगे। यह है आपकी प्रारूपिक पादप कोशिका। वैज्ञानिकों ने जो कोशिका की वास्तविक संरचना थी उसको ध्यान में रखकर कोशिका का एक मॉडल प्रस्तुत किया, जिसे हम लोग प्रारूपिक कोशिका कहते हैं। उसे हम लोग क्या कहते हैं? प्रारूपिक कोशिका, है ना। तो यहाँ पे यहाँ पे पादप कोशिका का चित्र बनाया गया है। यहाँ पे जो बड़ा सा आपको मोटा सा भाग दिखाई दे रहा है यहाँ पे बाहर की ओर, ये है आपकी कोशिका भित्ति। ठीक, कोशिका भित्ति के अंदर का भाग क्या कहलाता है? कोशिका झिल्ली। कोशिका भित्ति के अंदर का भाग क्या कहलाता है? कोशिका झिल्ली। उसके पश्चात यहाँ बीच में एक बड़ी क्या दिखाई देती है? एक बड़ी संरचना हमें दिखाई देती है। इसे हम लोग क्या कहते हैं? रिक्तिका। इसे क्या कहते हैं? रिक्तिका। रिक्तिका के नीचे आपको यहाँ पे दिखाई देगा एक संरचना मुड़ी हुई इस तरीके से, इसे हम लोग कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक, माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पे एक और संरचना दिखाई देगी आपको, इसे कहेंगे हम लोग लाइसोसोम।
ठीक, उसके बाद ये है कोशिका। कोशिका के अंदर में रंगीन क्या भरा रहता है? द्रव भरा रहता है, है ना। इसे हम लोग क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य। वो पूरी तरीके से सब तरफ फैला रहता है। क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य। उसके बाद और क्या बच गया? लाइसोसोम हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, रिक्तिका होगा और लवक, लवक बचा है और अंतःप्रद्रव्य जालिका बचा है। यह है आपका लवक। उसके पश्चात यहाँ पे होता है आपका केंद्रक। ठीक, ये क्या है आपका केंद्रक। केंद्रक के बाद आपको एक संरचना दिखाई देगी कुछ इस तरीके से, जिसे हम लोग कहते हैं अंतःप्रद्रव्य जालिका। क्या कहेंगे? अंतःप्रद्रव्य जालिका। कोशिका झिल्ली हो गया, लवक हो गया, कोशिका द्रव्य, केंद्रक, रिक्तिका, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, अंतःप्रद्रव्य जालिका, गाल्जी का इसमें से बचा है। ये है आपका गाल्जी का है। ठीक, तो इस तरीके से आपके पादप कोशिका की संरचना हो जाती है। ठीक, उसके पश्चात यहाँ पे देखेंगे अगर जंतु कोशिका को, तो जंतु कोशिका में क्या होता है? यह है आपकी प्रारूपिक जंतु कोशिका, प्रारूपिक जंतु कोशिका। ठीक, इसमें क्या होता है? इसके बीच में आपको केंद्रक मिलेगा, ठीक, ये क्या है आपका? ये केंद्रक है। ठीक, यहाँ पे भी केंद्रक है और ये वाला केंद्रक है आपका। उसके पश्चात यहाँ इसमें कोशिका भित्ति नहीं होता है, लेकिन कोशिका झिल्ली क्या होता है? होता है। ये है आपकी अंतःप्रद्रव्य जालिका। ये क्या है आपकी अंतःप्रद्रव्य जालिका। अंत, ये अंतःप्रद्रव्य जालिका जिसको शॉर्ट में हम लोग क्या कहते हैं? ई आर कहते हैं। क्या कहते हैं? ई आर। ठीक, उसके बाद यहाँ पे बीच में क्या मिलता है? रिक्तिका। ठीक, ये है आपकी रिक्तिका। यहाँ पे मिलेगा आपको, जरूरी नहीं है कि यहाँ पे ही मिले, मतलब ये कोशिका द्रव्य है तो इधर उधर बिखरे भी हो सकते हैं, है ना। ये है गल्जी काय, ये क्या है? गाल्जी काय है। माइटोकॉन्ड्रिया ये है। उसके पश्चात गोलाकार संरचना के रूप में मिलती है आपको लाइसोसोम। माइटोकॉन्ड्रिया होगा, रिक्तिका हो गया, गाल्जी काय हो गया, केंद्रक हो गया। अब इसमें से कोशिका द्रव्य होगा बीच बीच में ऐसे करके रंगीन द्रव के रूप में भरा रहेगा, है ना। कोशिका द्रव्य को आप लोग कहीं भी दर्शा सकते हो। अब इसको देखो तो आपको पता चलेगा कि पादप कोशिका की कौन-कौन सी संरचना आपको जंतु कोशिका में दिखाई नहीं पड़ती है। सबसे पहले है कोशिका भित्ति, आपको जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं मिलती है। दूसरा है आपका लवक, लवक इसमें आपको इस जंतु कोशिका में नहीं दिखाई देता है। ठीक है, तो ये है पादप कोशिका और जंतु कोशिका। अब आगे देखते हैं तो विभिन्न स्रोतों से प्राप्त जानकारी के आधार पर प्रारूपिक चित्रों को हमने बनाया है। ठीक, तो उनमें अब तक की जानकारी के अनुसार मुख्य अंगों को इस प्रकार दर्शाया जाता है कि हमें कोशिका की संरचना का आभास मिले।
आजकल कई वैज्ञानिक ने तो एक कोशिकीय जीव को ही प्रारूपिक कोशिका मानकर अध्ययन किया है। इससे उन्हें कोशिका के जीवंत क्रियाशील रूप का भी आभास मिलता है। चाहे हमें अपने शरीर के अंदर की सभी कोशिकाओं का अध्ययन करना हो या किसी अन्य जीव का, किसी न किसी प्रारूपिक चित्र की आवश्यकता होती है। प्रारूपिक चित्र एक मॉडल होता है जिससे हमें ये पता चलता है कि वो कोशिका असल में कैसी है, किस प्रकार से उसके अंग है। ठीक, तो यहाँ पे देखो, महज दो साल पहले हमने ऐसे सूक्ष्मदर्शी का, महज दो सौ साल पहले हमने ऐसे सूक्ष्मदर्शी का निर्माण किया जिससे हम किसी कोशिका के, कोशिका को दस गुना से लेकर पाँच लाख गुना बड़ा करके देख सकते हैं। अभिरंजन तकनीक भी इतनी विकसित हो गई है, अभिरंजन मतलब रंगने वाली तकनीक, अभिरंजन तकनीक भी इतनी विकसित हो गई है कि कोशिका की कार्य प्रणाली की विस्तृत जानकारी हमें मिल रही है। कोशिकाओं की संरचना एवं कार्य बहुत जटिल होते हैं। जो कोशिका होती है ना, उसके कार्य करने की प्रक्रिया और उसकी संरचना क्या होती है, बहुत ही जटिल होती है तथा उनकी जानकारी अभी भी अधूरी है और उन पर शोध क्या है, जारी है। ठीक, तो यहाँ पे जो सूक्ष्मदर्शी है उसका आविष्कार कब हुआ है, 200 साल पहले हुआ है। सूक्ष्मदर्शी के माध्यम से हम लोग कोई भी कोशिका को 10 से 5 लाख गुना बड़ा करके हम लोग देख सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। तो वैसे ये आवश्यक नहीं है कि प्रारूपिक पादप या जंतु कोशिका में दिखाई गई सभी संरचनाएं एक साथ आपको सभी कोशिका में पाई जाए। जैसे कि प्रत्येक कोशिका में ये ज़रूरी नहीं है कि ये ये यहाँ पे जितने भी आर्गन हमने लिखे हैं, पढ़े हैं, वो सभी प्रत्येक कोशिका में मिले। कोशिका में उनके कार्य के आधार पर कोशिकांग की उपस्थिति व संख्या हमें देखने को मिलती है। कोई कोशिका किस प्रकार से काम कर रही है तो उसमें उस प्रकार के अंग आपको मिलेंगे। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे जितने भी दस अंग के बारे में हमने यहाँ पे पढ़ा है पादप कोशिका में, तो पादप प्रत्येक कोशिका में आपको ये दस अंग मिले। कोशि, वो कोशिका के कार्य पर निर्भर करती है कि वो किस प्रकार से काम कर रही है, उसके आधार पर आपको क्या मिलेंगे, कोशिका ये अंग है जो कोशिकांग है वो दिखाई पड़ेंगे। ठीक, हम यहाँ पे कोशिकांग को तो दिखा सकते हैं, लेकिन कोशिकांग की, की कितनी संख्या है उसको इस चित्र के माध्यम से बता नहीं सकते हैं। मान लेते हैं अगर लवक की संख्या दस है तो यहाँ पे हमने तो एक ही बनाया है, तो यहाँ पे प्रारूपिक चित्र के माध्यम से कोशिकांग की कितनी संख्या है वो पता नहीं चलती है, है ना। गाल्जी का मान लेते हैं पंद्रह है तो यहाँ पे तो एक ही बनाया है, है ना। मतलब कोशिका की संख्या, कोशिकांग की संख्या कितनी है, एक है, दो है, तीन है, चार है, कितनी संख्या है उसका अध्ययन हम लोग चित्र के माध्यम से नहीं कर सकते। ठीक।
अब हम लोग अंतःझिल्ली तंत्र और कोशिकांग के बारे में देखेंगे। तो इसके अंतर्गत क्या होता है, कई भाग जैसे अंतःप्रद्रव्य जालिका, गाल्जी काय, लाइसोसोम, कोशिका झिल्ली इत्यादि आते हैं। ठीक, अंतःझिल्ली तंत्र के अंतर्गत ये आते हैं। ये कोशिकांग एक झिल्लीबद्ध आवरण से घिरे रहते हैं। कौन कौन से कोशिकांग? अंतःप्रद्रव्य जालिका, गाल्जी काय, लाइसोसोम और कोशिका झिल्ली। ये सभी किससे घिरे रहते हैं? घिरे रहते हैं एक झिल्ली युक्त संरचना से घिरे रहते हैं। ठीक, जिसकी गुहा या अंदर का स्थान बाह्य कोशिका द्रव्य से क्या होता है, अलग होता है। मतलब मान लेते हैं यहाँ पे आपकी पूरी कोशिका है, ठीक, इसके अंदर में कुछ कोशिकांग ऐसे होंगे जो कोशिका झिल्ली द्वारा घिरे रहेंगे। मान लेते हैं अंतःप्रद्रव्य जालिका, अंतःप्रद्रव्य जालिका को हम लोग ई आर से भी, ई आर से भी, ई आर भी लिखते हैं। ठीक, तो अंतःप्रद्रव्य जालिका एक झिल्ली से घिरी हुई है, है ना। तो ये झिल्ली जो होगी इस कोशिकांग को, इस ई आर को बाह्य कोशिका द्रव्य से क्या करती है, अलग रखती है, है ना। ये झिल्ली ई आर के जो अंदर के पदार्थ हैं उसको बाह्य कोशिका जो द्रव्य है उससे क्या करती है, अलग रखती है। ठीक, कोशिका जो होता है आपका, है ना, कोशिका जो होता है उसके अंदर में गाढ़ा रंगीन द्रव भरा रहता है जिसे हम लोग कोशिका द्रव्य कहते हैं, है ना। तो यहाँ पे कोशिकांग एक झिल्लीबद्ध आवरण से घिरे रहते हैं। कोशिकांग जो होते हैं, चाहे अंतःप्रद्रव्य जालिका हो, लाइसोसोम हो, गाल्जी काय, ये झिल्ली द्वारा क्या रहते हैं, घिरे रहते हैं और कोशिका द्रव्य से क्या होते हैं, अलग रहते हैं। तो अब हम लोग देखेंगे अलग-अलग कोशिकांग के बारे में। तो यहाँ पे देखो, कुछ कोशिकांग ऐसे होते हैं जिनमें पदार्थ का स्थानांतरण इस तरीके से होता है, जैसे कि केंद्रक झिल्ली, केंद्रक झिल्ली से अंतःप्रद्रव्य जालिका में जाता है, उसके बाद कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो केंद्रक झिल्ली से अंतःप्रद्रव्य जालिका, अंतःप्रद्रव्य जालिका से कोशिका झिल्ली, साथ ही अंतःप्रद्रव्य जालिका से पदार्थों का आवागमन इस तरीके से होता है। गाल्जी काय, गाल्जी काय से लाइसोसोम, लाइसोसोम से भी गाल्जी काय और गाल्जी काय से भी अंतःप्रद्रव्य जालिका, अंतःप्रद्रव्य जालिका से कोशिका झिल्ली और केंद्रक झिल्ली। तो यहाँ पे जो पदार्थ होते हैं, कुछ कुछ पदार्थ, उनमें पदार्थ का आवागमन इस तरीके से होता है। इन कोशिकांगों में इस तरीके से क्या होता है, पाया जाता है। ये उनका क्रम है। ठीक, तो कोई भी कोशिका हो उसमें आपको क्या क्या मिल सकती है, उसमें आपको कोशिका झिल्ली दिखाई देगी, है ना। कोशिका भी तो, तो सिर्फ, सिर्फ पादप कोशिका में होगी, जंतु कोशिका में नहीं होगी। तो सबसे पहले देखते हैं कोशिका झिल्ली को। कोशिका झिल्ली के बारे में जानने के लिए हमें एक यहाँ पे क्रियाकलाप करना पड़ेगा। ठीक, शक्कर का सांद्र घोल बनाइए, यानी दो चम्मच शक्कर आधे कप पानी में घोल ले। सांद्र घोल का मतलब ये है कि उसमें विलेय की मात्रा क्या होनी चाहिए, अधिक होनी चाहिए। विलेय की मात्रा क्या होनी चाहिए, अधिक। विलेय का मतलब जैसे कि पानी में हम लोग शक्कर या फिर नमक को घोल रहे हैं, तो जो शक्कर या फिर पानी जो होगा आपका वो क्या कहलाएगा, विलेय। और जो शक्कर या फिर नमक होगा वो कहलाएगा आपका विलेय, और जो पानी है वो कहलाता है विलायक। यहाँ पे एक बीकर में <clears throat> बीकर में हम लोग थोड़ा सा पानी डाले हैं, ठीक, और इसमें उससे अधिक चम्मच, मतलब मान लेते हैं इसमें हमने आधा कप पानी डाला है और दो चम्मच या फिर दो चम्मच से ज़्यादा इसमें शक्कर डाला है, तो यहाँ पे विलायक की जो मात्रा होती है <clears throat> विलेय की अपेक्षा थोड़ी कम होती है, मतलब या फिर विलेय की जो मात्रा होती है विलायक की अपेक्षा कम होती है, तो यहाँ पे जो विलयन बनेगा वो सांद्र बनेगा। जैसे कि विलेय यहाँ पे है आपका नमक और विलायक है आपका जल। उसी तरीके से अगर पानी की मात्रा मान लेते हैं इस बीकर को हमने पूरा पानी से भर दिया है, ठीक, और इसमें एक चिमटी नमक डाल रहे हैं, कितना, एक चिमटी नमक, तो यहाँ पे आपको जो विलयन तैयार होगा वो तनु विलयन होगा, क्योंकि यहाँ पे विलायक की मात्रा क्या है, अधिक है, लेकिन यहाँ पर विलेय की मात्रा क्या है, विलायक की अपेक्षा ज़्यादा है, तो विलेय की मात्रा ज़्यादा है तो यहाँ पे जो विलयन बनेगा आपका वो कैसा रहेगा, सांद्र रहेगा, ठीक, और यहाँ पे जो विलयन बनेगा वो कैसा रहेगा, तनु रहेगा, ठीक। तो यहाँ पर भी शक्कर का सांद्र घोल बनाना है, मतलब दो चम्मच शक्कर आधे कप पानी में घोलना है। अब इस घोल की दो बूंद रियो की पत्ती की निचली सतह की परत पर डालें। <clears throat> जो रियो की पत्ती होती है, है ना, रियो की पत्ती की उसकी निचली सतह की जो परत होगी उस पर क्या करेंगे, डालेंगे। इसके लिए आप नई स्लाइड भी बना सकते हैं या क्रियाकलाप क्रियाकलाप दो में बनी स्लाइड का भी उपयोग कर सकते हैं। क्रियाकलाप दो में हमने रियो की पत्ती की जो <clears throat> कोशिका होती है उसको देखने के लिए एक स्लाइड बनाया था, है ना, तो उसका भी हम लोग उपयोग कर सकते हैं या फिर एक नई स्लाइड बना सकते हैं। <clears throat> देखो सबसे पहले क्या करेंगे, जो रियो की पत्ती होती है उसके नीचे, उसके रियो की पत्ती के निचले वाली परत को हम लोग निकालेंगे, जो सफ़ेद परत होती है उसको निकालेंगे। उसके पश्चात वहाँ पे हमने यहाँ पर जो घोल बनाया है उसके ऊपर में उसको डालेंगे और उसे एक स्लाइड में रख देंगे और पाँच मिनट रखने के पश्चात उसे सूक्ष्मदर्शी से क्या करेंगे, देखेंगे। <clears throat> तो क्या होता है, तो उसे सूक्ष्मदर्शी से देखेंगे तो क्या होगा, क्या गुलाबी रंग कोशिका के एक हिस्से में सिमट गया। कोशिका के गुलाबी रंग वाले हिस्से की बाहरी सीमा क्या है, कोशिका झिल्ली है। प्रारूपी कोशिका में भी इसे देखने का प्रयास करें, यह बाह्य आवरण यानी कोशिका भित्ति से दूर हो गई है। इस अवस्था को कोशिका द्रव्य कुंचन कहते हैं।
रियो की पत्ती की जो स्लाइड बनाई है उसे हम लोग अगर सूक्ष्मदर्शी से देखने का प्रयास करेंगे तो क्या होगा, जो गुलाबी वाला भाग है वो एक तरफ आ जाएगा और जो पारदर्शी वाला भाग है वो बीच में रह जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, जो कोशिका झिल्ली होती है, कोशिका झिल्ली होती है वो कोशिका के बाहर की ओर आकर के सिमट जाती है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे जो कोशिका है लाल वाला भाग उसके बाहर की तरफ पाई जाएगी आपकी कोशिका झिल्ली। और यहाँ पे आपको हल्का से दिख रहा होगा ऐसे करके संरचना बनी रहती है यहाँ पर, जिसे हम लोग कहेंगे कोशिका भित्ति। इसे हम लोग क्या कहेंगे, कोशिका भित्ति। इसके चारों तरफ ऐसे करके एक लाइन की तरह संरचना बनी रहेगी जिसे हम लोग क्या कहेंगे, कोशिका भित्ति। ठीक, यह कोशिका झिल्ली और जो कोशिका भित्ति होती है हमें प्रारूपिक कोशिका में भी दिखाई देती है। यहाँ पे देखो कोशिका भित्ति और उसके नीचे में है, मतलब उसके अंदर में है कोशिका झिल्ली। ठीक, तो यहाँ पे जो कोशिका झिल्ली है आपकी, कोशिका झिल्ली कोशिका भित्ति से दूर चली गई है, अंदर की तरफ चली गई है। मतलब यहाँ पे क्या हुआ है, कोशिका द्रव्य कुंचन हुआ है। तो देखते हैं कोशिका द्रव्य कुंचन किसे कहते हैं। कोशिका द्रव्य संकुचित या फिर कोशिका द्रव्य कुंचन किसे कहते हैं। क्या होती है, यहाँ पे कोशिका द्रव्य, कोशिका जो होती है कोशिका द्रव्य संकुचित हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है, इसका कारण है कोशिका में से पानी निकल जाना। कोशिका में से पानी निकल जाना। मगर क्या यहाँ पानी की सांद्रता से जुड़ी हुई कोई प्रक्रिया चल रही है? सोचिए कि अगर कोशिका के बाहर पानी की सांद्रता कम हो, कोशिका के बाहर पानी की सांद्रता कम हो, चीनी के सांद्र घोल में कोशिका द्रव्य से कम पानी है, है ना। चीनी का जो सांद्र घोल हमने बनाया है उसमें कोशिका द्रव्य की अपेक्षा क्या होती है, कम पानी होती है। तो ज़्यादा सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ पानी का बहाव होगा। ऐसे ही जब सांद्रता के अंतर के कारण द्रव्यों का बाहर किस बहाव किसी झिल्ली के माध्यम से होता है तो उससे क्या कहते हैं, परासरण कहते हैं। तो यहाँ पे परासरण की क्रिया हो रही है। कैसे में, आपने यहाँ पे ध्यान दिया होगा, जब हम लोग रियो की पत्ती का प्रैक्टिकल यहाँ पे कर रहे थे तो क्या के लिए थे, <clears throat> शक्कर का सांद्र घोल बनाए थे, है ना, जिसे रियो की जो पत्ती होती है उसकी परत पर डाले थे और कहाँ पे रखे थे, स्लाइड पे। तो जब हम लोग रियो की जो पत्ती होती है उसकी परत पर, ठीक, उसकी परत पर सांद्र घोल को रखते हैं तो क्या होता है, ये सांद्र घोल है, इसका मतलब इसमें विलायक क्या है, कम है। विलायक कम है मतलब पानी क्या होता है, कम होता है, है ना। तो जब हम लोग इसको रखते हैं <clears throat> तो इसमें से जब इस तरीके से अधिक सांद्र वाला घोल मतलब शक्कर का <clears throat> सांद्र घोल हम लोग इस रियो की पत्ती की परत पे रखते हैं तो क्या होता है, यहाँ पे <clears throat> पत्ती की जो कोशिका होती है उसमें क्या होता है, कोशिका झिल्ली होती है। तो इस कोशिका झिल्ली के माध्यम से <clears throat> पानी क्या होता है, अधिक सांद्र से कम सांद्र वाले पदार्थ की ओर अभिगमन करता है। कोशिका झिल्ली के माध्यम से पानी अधिक सांद्र वाले भाग से कम सांद्र वाले भाग की तरफ अभिगमन करता है, इसे परासरण कहते हैं। <clears throat> रियो की पत्ती होती है उसमें कोशिका, कोशिका झिल्ली, एक प्रारूपिक कोशिका हमें उसमें दिखाई पड़ती है। लेकिन जब हम लोग इसमें शक्कर का घोल रख देते हैं तो क्या होता है, <clears throat> जो रियो की पत्ती की जो कोशिका होती है, मान लेते हैं ये रियो की पत्ती की कोशिका है और ये उसकी क्या है, बाहर में है कोशिका झिल्ली, सॉरी बाहर में है कोशिका भित्ति और इसके अंदर वाले भाग में होती है कोशिका भित्ति। ठीक, अंदर वाले भाग में क्या होती है, कोशिका भित्ति। तो जब हम लोग इस पत्ती के अंदर में सांद्र घोल डालते हैं शक्कर का, तो ये सांद्र घोल आपकी कोशिका पर भी जाएगा, है ना, क्योंकि रियो की पत्ती के अंदर में ही क्या है, कोशिका है, तो इसके अंदर में जाएगा और ये सांद्र घोल क्या करेगा, अधिक सांद्रता वाले भाग से, इस कोशिका के अंदर में सांद्र घोल है तो ये सांद्र घोल अधिक सांद्रता वाले भाग से कम सांद्रता वाले भाग की ओर आएगा इस कोशिका झिल्ली के माध्यम से, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, परासरण कहते हैं। ठीक, तो इस परासरण की क्रिया के कारण आपका जो कोशिका द्रव्य है वो क्या हो जाता है, सिकुड़ जाता है। इसी परासरण क्रिया के कारण कोशिका द्रव्य क्या हो जाता है, सिकुड़ जाता है, और जिसे हम लोग कोशिका द्रव्य कुंचन कहते हैं। ठीक, तो अब यहाँ पे देखो कोशिका झिल्ली क्या काम करती है, कोशिका झिल्ली के कार्य क्या क्या है। कोशिका झिल्ली क्या करती है, आवागमन में महत्वपूर्ण निभा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यह एक चयनात्मक पारगम्य झिल्ली की भांति काम करती है, मतलब ये कुछ कोशिका कुछ पदार्थों को जाने देगी और कुछ पदार्थों को क्या कर देगी, रोक देगी। मान लेते हैं कोई पदार्थ कोशिका के अंदर में जाना चाहता है, कोई बड़े अणु हैं, ठीक, कोई बड़े अणु कोशिका के अंदर में जाना चाहते हैं, तो कोशिका झिल्ली क्या काम करेगी, उन पदार्थों को क्या करेगी, बाहर ही रोक देगी, क्योंकि यहाँ पे झिल्ली होती है और यह झिल्ली कोशिका झिल्ली होती है और यह झिल्ली बड़े अणुओं को कोशिका के अंदर जाने नहीं देती है। और क्या काम करती है, हाँ तो एक हो गया कोशिका झिल्ली एक चयनात्मक पारगम्य झिल्ली की भांति काम करती है। ठीक, दूसरा हो गया यह कोशिका को सुरक्षा प्रदान करती है। <clears throat> कोशिका झिल्ली क्या करती है, कोशिका को सुरक्षा प्रदान करती है।
ठीक, तो ये हो गए इनके कार्य। और क्या होता है, जो कोशिका झिल्ली होती है वो वसा और प्रोटीन के मिलने से बनी होती है। मतलब यहाँ पे जो कोशिका झिल्ली आपकी बनी होगी वो किससे मिलकर बनी होगी, वसा और प्रोटीन से। अब देखते हैं कोशिका भित्ति। तो जैसे कि आप जान चुके हैं, कोशिका भित्ति पादप कोशिका की एक अनूठी विशेषता है, जहाँ जंतु कोशिकाओं में बाहरी परत केवल कोशिका झिल्ली होती है। <clears throat> मतलब जंतु कोशिका में आपकी कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, लेकिन पादप कोशिका में क्या पाई जाती है, कोशिका भित्ति पाई जाती है। कहाँ पे पाई जाती है? पादप कोशिका में कोशिका झिल्ली के बाहर <clears throat> एक परत पाई जाती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, कोशिका भित्ति कहते हैं, जो किससे बनी होती है, सेल्यूलोज से बनी होती है। यह जंतु कोशिका और पादप कोशिका में एक महत्वपूर्ण क्या है, अंतर है, क्योंकि जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, लेकिन पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है। यहाँ पे देखिए, ये है आपकी पादप कोशिका और ये है आपकी जंतु कोशिका। पादप कोशिका का जो बाहरी भाग होता है वो कोशिका भित्ति होता है, लेकिन जंतु कोशिका का जो बाहरी भाग होता है वो है कोशिका झिल्ली। ठीक, <clears throat> तो पादप कोशिका में जो कोशिका भित्ति होती है कोशिका झिल्ली के बाहर में पाई जाती है, जो किससे बनी होती है, सेल्यूलोज से। ठीक, तो जो कोशिका भित्ति होती है वो कैसी होती है, कठोर और लचीली, और क्या होती है, छिद्र में होती है। <clears throat> किससे मिलकर बनी होती है, कोशिका झिल्ली सेल्यूलोज से बनी होती है। ठीक, कोशिका जो आपकी कोशिका भित्ति होती है वो आपकी कोशिका को एक आकार व सुरक्षा प्रदान करती है। <clears throat> कोशिका भित्ति के कार्य हैं ये। कोशिका भित्ति कोशिका को एक निश्चित आकार प्रदान करती है और उसको कोशिका को सुरक्षा प्रदान करती है। ठीक है, अगर आपकी कोशिका मृत हो गई है तो उसमें भी कोशिका भित्ति क्या होती है, दिखती रहती है। अगर कोई कोशिका मर गई है तो उसके बाहर में भी आपको कोशिका भित्ति क्या होती रहेगी, दिखाई देती रहेगी। ठीक, तो इस तरीके से हमने देखा कोशिका भित्ति जो होती है पादप कोशिका के सबसे बाहरी भाग परत होती है, जो किससे बनी होती है, सेल्यूलोज से बनी होती है। और कोशिका भित्ति के कार्य कौन-कौन से हैं, यह कोशिका को एक निश्चित सहारा प्रदान करती, सॉरी, यह कोशिका को एक निश्चित आधार प्रदान करती है, कोशिका को मजबूती प्रदान करती है और कोशिका को सुरक्षा प्रदान करती है। ठीक।